गुना वनमंडल में आए दिन अवैध कटाई, अतिक्रमण की घटनाएं घटित हो रही हैं, किंतु वन विभाग कार्रवाई की जगह सुस्त रवैया अपनाए हुए हैं और वन विभाग की लापरवाही के चलते आज केदारनाथ धाम पर कुंड में डूबने से एक मौत हो गई है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार केदारनाथ धाम पर सावन के महीने में श्रद्धालुओं की भीड़ उमड़ रही है। आज सोमवंती अमावस्या होने के चलते हजारों की तादाद में श्रद्धालु केदारनाथ धाम पर पहुंचे थे, किंतु यहां पर शासन प्रशासन की ओर से श्रद्धालुओं की सुरक्षा के कोई इंतजाम नहीं किए गए, जिसके फलस्वरूप आज एक व्यक्ति जो कुंड में नहाने के लिए गया था, कुंड में डूब गया। वहां तैराक न होने से उसे बचाया नहीं जा सका और उसकी डूबकर मौत हो गई। जानकारी के अनुसार केदारनाथ धाम पर श्रद्धालुओं की सुरक्षा के लिए वन विभाग से आठ से दस वन रक्षकों की ड्यूटी लगाई गई थी, किंतु वन अमला ड्यूटी करने से बचने के लिए वन विभाग के पार्क में बैठा हुआ नजर आता है। उनके द्वारा बाहर से आने वाले श्रद्धालुओं को कुंड में जाने से रोकने, सावधानी बरतने की कोई समझाइश नहीं दी गई, जिसके फलस्वरूप आज एक व्यक्ति मौत के मुंह में समा गया। आज पूरे विश्व में कोरोना महामारी फैली हुई है, इससे बचने के लिए सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना अनिवार्य है, किंतु यहाँ सोशल डिस्टेंसिंग की जमकर धज्जियां उड़ाई गई। अब आने वाले दिनों में अगर कोरोना का कोई केस सामने आता है तो इसमें वन प्रशासन की बड़ी लापरवाही सामने आ सकती है। कलेक्टर के द्वारा धार्मिक स्थलों पर भीड़ इकट्ठा न होने देने के लिए जिला प्रशासन को आदेशित किया गया था, किंतु प्रशासन के द्वारा कोई ध्यान न देकर घटना होने का जैसे इंतजार सा किया गया। अब देखना होगा कि इस मामले में किसकी लापरवाही सामने आती है और प्रशासन के द्वारा क्या ठोस कार्रवाई की जाती है। गुना से जालम सिंह की रिपोर्ट।